नवस्कार दोस्तो आप सभी का श्वाकत है सिक्षा अकाडिमी के इस व्योडियो में दोस्तो आज के इस व्योडियो में हैं मद्द प्रदेश का गठन एबं पुनर गठन की संपूर्ण जानकारी तो दोस्तो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक निवेदान है की जिन दोस्तो ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज वैए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक करें जिससे जो भी मैं अंगला नए व्योडियो तो डालगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके तो चले दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो इस वीडियो को आप सुरूर से लेके आखरी तक जरूर देखें ताकि आपको सम्कून चानकारी मिल सके और आपका गठन एवं पुनर गठन से क तक जरूर देखें ताकि आप हर कुश्टन को गहराई से समझ सकें तो चले दोस्तो वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो आजादी के पहले तक मतलब 1947 के पहले तक आजादी के पहले तक मद्द प्रदेश जैसा कोई राज नहीं था बल्कि इस छेत्र को पहले सेंटल हैं नाम से जाना जाता था जिसतो आजादी के बाद ओर विदेशी रहासतों का एककरन तक सभी भरत का हिशा हिए सभी को हजता बनाया गया सबी रिहास्तों को चार बर्गों में बवाजित किया गया था इतनी भी रिहास्ते थी लगबाग पांच सो बासर रिहास्ते थी पांच सो बासर रिहास्तों के शम्थंगती भारत में और यह सब पासर रिहास्तों को भारत में शम्लित किया गया और इनी सबी रिहास्तों को च और उसने हैं बर्गमें और दो चारों में विभाजत किया ते पांस तो बाच्छत कौन वार्ग में इसका अलग-अलग से डवाइडेशन हुआ था है इसके वाद जबसे आज देज सुतंत्र हुआ है सभी अपने अलग अलग राज चाय दे थे कि अपना राज अलग से सतंत्र हो तो सबसे पहले इसके लिए आयूक बना था एसकी धर आयूग बना था जो की स्याम क्रिश्ण की अद्ध्यक्सता में आयूग का गठन किया गया इस्तो इन्हों ने क्या सिफारिस की थी इस्तो एसकी धर आयूग ने भासाई आधार पर राज्चों के पुनर गठन का बरूत किया बहां साही आधार पर पुनराचियों के पुनरगठ अनका प्रोथ किया था उनका मुख जोर पिर्शासनिक पिर्शासनिक सुविदाओं को आधार बनाने पर था लेकिन यह है इनका सुजाओ किसी ने नहीं वाना वह रहा है रद्ध हो गया इसके बाद दूसरा आयूग बना तो जिसने पिरभारी जन्ता की आपसी शेहमती और आर्थिक पिरशासनिक बिवस्ता प्रोशासनिक भेवल झूडेते उए भांसाई आधार पर राज्यों की गठब का सजाव दिया था भांसा याधर पर राज्यों का गठन का सजाब दिया था दोस्तो एस के धर आयोग ने भांसा याधर पर रुट दिया था और दूसरे आयोग जेपी आयोग ने भांसा याधर पर राज्यों का सजाब दिया था दोस्तों इसके बाद सामाजे कार्य करता स्री रामलू या फिर रुमा रुलू वीजद की नाम से जाना जाता है दोस्तों इन्होंने 58 दिन के आमरन अंशन के दौरान मृत्तु हो जाने के कारण करता चैर करता स्री रामलू की कि आमरन अंशन को अलग करने को बोल रहे थे और रहनोंने अंधोर्न कया था और इन्होंने 55 दिन के आमरन अंशन के और उरढ़न दिन बाद मौत्तु ह pestic जिसके खरण 1 अक्टूबर 1913 भन और 1925 राज्ट का गठर किया गया दोस्तो यह भारत का पहला राज्ट है जिसका गठर भासा याधार पर किया गया इसके बाद दोस्तो स्यत फजल अली इस आयोग के बाद स्य्यद अ χाज्य गठन नायूг का गठन किया गया तो इसके अद्यक्ष राजव पुनर गठो नायूग नायूग नीससो तरी पन के अद्यक्षते अध्यक्षते सहियत सहियत फजल अली और दो अन्ने सदस्चते एक हिरदैनात पुर्जू और दूसरे थे के एम पणिकर राजपनागठनायोग ने अपनी रिपोर्ट 1955 में सरकार को सौपी भारत में कुल सोला राज और छे केंद शासित पिरदेश गठन करने की सिपारिस की राजपनागठन अधिनियाँ 1956 रिपोर्ट के बाद संसद में एक प्रस्ता पारित हुआ और राजपनागठन आयोग के नाम अधिनियाँ 1956 इसके दोना क्या हुआ आप जान लेते हैं दूस्तों फजल अली की रिपोर्ट के यादार पर शंसद में यह अधिनियम पालत किया गया तथा भारत में चाउदा राज और छे केंद्र शासत प्रदेशों का गठन किया गया था दूस्तों आप ध्यार रहें कि सिवारस की गई थी सूला राज्चों की और छे केंद्र शासत प्रदेशों की लेकिन चाउदा राज्च और छे केंद्र शासत प्रदेशी बने थी यानि कि दो नहीं बने थे दो पी मनग्जोर नहीं थी सूला सिपारस की गई थी और चाउदा राज्च का गठन किया गया था फिर दो इस अधिनियम की अनशार मद़्र प्रदेश की विसन रहभ, आनए याने जान लेते हैं, चेत्र मद्द प्रदिश में कौन कौन से चेतर शामिल किये गए तो दोस्तों मद्द प्रदिश में सामिल पहरा चेतर था C.B.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R.E.R रहासत थी अब जाते हैं दोस्तों डीटेल बारे में और सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों सीपी बरार बर्ग ए इसकी राजधानी नाक पर हुआ करती थी और इसके अंतरकत आने आने वाले चेत्र दोस्तों बच्टीवी बरार में आने वाले चेत्र विधर्व महा कॉंसल और च्छेत्र आते थे सीपी बरार का लगभक संपूर्ण चेत्र मद्द पिर्देश में सामिल किया गया किन्तु इस मैं से आज जिल अलग करके महराष्ट को दे दिये गए कि आज जिल अलग करके महराष्ट को दे दिये गए कौन कौन से जिल दोस्तों एक था गुल्धाना दूसरा अकोला तीसरा आवर अबरावती चौता यावंदमाल पांचमा बर्दा छटबा नाकपौल शातमा भंडारी और आटमा चंद्रा था यह आज जल जले थे जो की इसीपी वरार सी हटाकर महराष्ट को दे दिये गया महराष्ट में सामेल किये गया है आठो जला इसके बाद बात करते हैं दोसे वी जाने कि मद्दा प्रांथ दोस्तों मुद्द्प्रांथ बी वरग का छेतर था बीवरग का रहा सकती या जेतर था या भाग था तो कुछ भी आप पोछ क्ते हैं इसकी राजदानी छे माई के लिए गौालियर और अंगले छे माई के लिए इंदौल हुआ करती थी दोस्तो मद्द पिर्दिस के मंद्र सौर्जले मंद्र सौर्जले की भानप्रा तहसिल की सुनेल टपा गाउं पूराजिस्तान को दे दिया गया दोस्तो मद्द पिर्दिस के मद्र सौर्जले मंद्र सौर्जले मंद्र सौर्जले के भानप्र तहसिल की सौनेल टपा गाउं राजस्तान को दे दिया गया बदले में राजस्थान के कोटा जिले की स्रोंच तैसिल राजस्थान की स्रोंच तैसिल को मद्द प्रदेश के विदीशा जिले में शामिल किया गया था दोस्तों यह सब पहले तो मद्द प्रदेश के क्या दिया गया था और इसके बदले में राजस्तान के पोटा जिले की स्रोंच तैसील को मत्द प्रदेश की विदीशा जिले में शामिल किया गया। ऐसके बाद अंगला है दोस्तों भिंद प्रदेश रहासटी बिंद प्रदेश सी बर की रहासटी और इसकी राजदानी रीवा हुआ करती थी दोस्तों इसे इसमें आने वाले छेत्रते बगेलखंड और पंदेलंखंड छेत्र आते थे इसके बाद दूस्तों अंगला है भुपाल इस्टेडियानी शोदा भुपाल इस्टेडिया सी वरुक की रासती और इसकी राजधानी भुपाल हुआ करती थी दूस्तों इन चारों को मिलाकर एक नवंबर 1956 को मद्द्पिर्दी शार्च का गधन किया गया और उसकी राजधानी भुपाल बनाई गई जो की भुपाल जो की पहले एक सीहौर जले की क्या थी तैसिल थी दूस्तों प्रेश्ण पूछ लेते हैं कि भुपाल पहले किसकी तैसिल थी तो भुपाल सीहौर जले की एक तैसिल थी 1956 के पहले एक नवंबर 1956 को मद्द्पिर्देश में गुल 43 जले थे दूस्तों इसके बाद 26 नवंबर 1972 को भुपाल और राजनन्द गाउं जले का गठन किया गया तो जो कि भुपाला भी एमपी की राजदानी है और राजनन्द गाउं है जो 36 नवे शामिल हो चुका है जिससे दो जलो गठन होने के बाद मद्द्पिर्देश में जलों भी शंग्या 45 हो गई थी इसके बाद 25 मई 1998 को बीपी दुबे आयोग के आधार पर दस नए जलों का गठन किया गया किसकी सबार इसको आयोग पर बीपी दुबे की आयोग पर बीपी दुबे आयोग के आधार पर दस नए जलों का गठन किया गया डीट भी आप याद रखिएगा 25 मई 1998 जोस्तो इसके बाद मद्द पिर्दीश में जलों की शंग्या 55 हो गई दस नए जलों गठन हो गई थी इसके बाद अंगली कमेटी बनी थी दस जून 1998 को यह सेंद्यू आयोग किया कमेटी यह सेंद्यू कमेटी की नाम से थी और इसकी सपार इसके आधार पर छे नए जलों का गठन किया था जिससे आप आध्द प्रदीश में जलों की शंग्याय घ्रिट हो गई थी इक सट ज्याव नए जलों को गठन होने के बाद कर दो दूस्तों अंगे बात करते विभाजन के पहले विभाजन के पहले तक मद्द प्रदीश में पुल 61 जली 62 और 12 संभा करती थी यानि कि वारा संभाग हुआ करते थे तथा मद्द पिर्देश छेत फल की दिरश्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य था सबसे बड़ा राज्य था मद्द पिर्देश को अब बरतमान में दोशे नम्मर रहें दोस्तों एक नमंबर 2000 को एक नमंबर 2000 को मद्द पिर्देश के छेत फल का मद्द पिर्देश के छेत फल का 30.46% भाग 36 गड़ राज्य में चला गया तथा मद्द पिर्देश के 16 जिले और 3 संभाग अलग करके 36 कड़ को 36 कड़ को भारत का 26 वा नया राज्य बनाया गया कब दोस्तों एक नमंबर 2000 को मद्द पिर्देश के छेत फल का 30.46% भाग 36 गड़ राज्य में चला गया तथा मद्द पिर्देश के 16 जिले और 3 संभाग अलग करके 36 कड़ को भारत का 26 वा राज्य बनाया गया मद्द पिर्देश का पुनर अगठन होने के बाद जिलों की शंख्या 45 तथा संभाग 36 वचे थे मद्द पिर्देश में जिलों की संख्या 45 वचे थे और संभाग 9 वचे थे दोस्तों यह जो पुनर गठन हुआ था इस यह संख्या ने सब्देश का पुनर अगठन किया गया था जिसके दौरा यह छतथीस गड़ का गठन होगा 84 संवीध Самसोधन 29 उसके बाद ही फिर इसके बाद दुश्तों दो हजार तीन में तीन नए जलों का गठन किया गया था पहला जिला था गुना से अलग करके अशूक नगर जिला बनाए गया गया और तीसरा था तीन नए जलों का गठन किया गया था दो हजार आठ में दो नए जलों का भी गठन किया गया है 2008 में दो नए जिलों का गठन किया गया पहला जिला था 17 माई 2008 को 17 माई 2008 को जावुआ से अलग करके अली रासपुर जिला बनाया गया या देट भी याद रखेगा आप 27 माई 2008 को कोई दोस्तों यहाँ पर 28 2008 है 2008 को जावुआ से अलग करके अली रासपुर जिला बनाया गया इसके अंगला 24 माई 2008 24 माई 2008 को सीधी जिले से अलग करके सिंग रोरी जिला बनाया गया सिंग रोरी जिला बनाया गया तक इसको सीधी जिले से अलग करके सन 24 माई 2008 इसके बाद जिनोंगी शंक्या 48 से बढ़के 50 हो गई थी 15 अगस्त 2013 को साजापुर से अलग करके एक और एक और नया जिला बनाया गया इसका नाम था आगर मालवा आगर मालवा यह दोस्तो साजापुर से अलग करके आगर मालवा का कठन किया गया था दोस्तो यह मद्द फिर्दीश का बनने वाला इंक्यानवा जिला था जोकी यह फिर सबसे नमीम जिला कौन चाहे दोस्तो आगर मालवा यह साजा परसीयला करणी बनाया गया था दोस्तों बर्तवान में मद्द फिर्दिश में दस संभाग और इंकान बंद जुली शामिल है तो दोस्तों यह शंपून जानकारी यह यहीं पर श्रमाप्त होती है मद्द फिर्दिश का राज यह उनकूना कठन के बार यह मैंने मैं आपको बताया एदि आप वह जानकारी पसंद आई हो या फिर आपको तो प्लीश लाइक करें शेयर करें और दोस्तु अबूले दोस्तो इदि करना शायदे तो आप अपने फ्रेंटों को जरूर शेयर करें ताकि जो भी जानकारी है इस वीडियों और वह आपकी दोस्तो वीडियो में तब तक कि लिए दोस्तों बाए